आपके कामों को आसान बनाने के लिए फिर कुछ अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। Hello everyone, welcome back to my channel pink's innovation. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज भी मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा और कुछ ऐसे जुगाड़ भी लाई हूँ जो आप डे टू डे लाइफ में यूज़ कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और मेरी पहली टिप्स है फ्रेंड्स मिर्चियों को लेकर। तो फ्रेंड्स, मिर्चियों को रखने के लिए मैंने बहुत सारे टिप्स शेयर किए हुए हैं अपने चैनल पर, बट आज मैं आपके साथ एक और टिप्स शेयर कर रही हूँ। जब भी आप हरी मिर्चियों को इस तरीके से रखो डब्बे में, फ्रिज में, तो आप उसमें डाल दीजिए थोड़े से टूथपिक। टूथपिक डालने से ये होता है फ्रेंड्स कि ना मिर्ची में जो मॉइस्चर होता है उस मॉइस्चर को ये सोख लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है और आपकी जो मिर्चियाँ हैं वो लंबे समय तक चलती हैं, ख़राब नहीं होती हैं। तो ये टिप्स भी आप ट्राई कर सकते हो, बहुत वर्क करता है। तो आई होप आपको ये वाली टिप्स भी अच्छी लगी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है हमारी जैम के बॉटल को लेकर। तो फ्रेंड्स, जैम की बॉटल ये तो मेरी यूज़ हो चुकी है, बट जो हम न्यू न्यू लाते हैं ना वो बहुत टाइट सा रहता है और जल्दी खुलता नहीं है। मोस्टली क्या होता है ना, एयर टाइट होते हैं ये सब जार, तो इनको ओपन करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो उसी के लिए मैं बहुत अच्छा हैक लाई हूँ। तो मोस्टली क्या होता है, ये ना चूड़ी वाले जो होते हैं, चूड़ी वाली बॉटल्स होती हैं, मतलब इसमें आपको घुमाना बहुत पड़ता है और एयर टाइट होने की वजह से ये और भी ज़्यादा नहीं खुलता है। तो इसके लिए जो मैं हैक आपको बताऊंगी ना, वो रियली मैजिक है और बहुत वर्क करता है। तो करना क्या है, आपको ले लेना है एक स्पून और स्पून से आपको ऊपर जो ढक्कन है ना, कैप है ना, उस पर इस तरीके से मारना है चम्मच से धीरे धीरे। उसके बाद आप देखोगे ना, आपका कितना भी टाइट बॉटल होगा वो फटाक से खुल जाएगा। ये ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे से भी पहले नहीं खुलता था, फिर मैंने ये वाला हैक ट्राई किया तो बड़े ईजिली मेरे जैम का बॉटल या कोई भी ऐसा बॉटल हो जो एयर टाइट हो वो खुल जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो जिसके घर में बच्चे हैं फ्रेंड्स, उनके घरों में ये प्रॉब्लम मोस्टली होती ही होगी। तो मेरे घर में मेरी बेटी है, तो मेरे जो आईब्रो पेंसिल हैं या फिर जो आईलाइनर्स हैं, उनके जो ऊपर की कैप्स हैं ना, वो पूरी मतलब उसने ढक्कन गायब कर रखी है। और ये सब चीज़ें फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा कॉस्टली आती हैं, तो इन्हें मतलब संभाल के कैसे मतलब बंद करें ढक्कन की बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसके लिए मैं एक बहुत अच्छा जुगाड़ लाई हूँ, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आप कोई भी एल्यूमिनियम फॉइल ले लीजिए और ये जो मैं आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स, ये आप बच्चों की जो पेंसिल्स वगैरह होती हैं वो स्कूल ले जाते हैं और मतलब तो उसमें भी आप उसको ये सब लगा के दे सकते हो, जिससे कि उनकी जो नोक्स वगैरह है ना पेंसिल की, वो टूटे ना। तो ये छोटे छोटे जुगाड़ होते हैं फ्रेंड्स जो हमारे काम को इजी बनाते हैं। ये हैक्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं डे टू डे लाइफ में। तो बस इसे आप तीन से चार लेयर कर लीजिए, मतलब थोड़ा सा मोटा होना चाहिए।
देन आप इसको लपेट के इसी के शेप में इसको लपेट के एक शेप दे दीजिए। तो जब आप इसमें मतलब लपेटेंगे ना तो ऑटोमेटिक एक शेप होल्ड कर लेगा जो उसका साइज़ होगा। तो आप देखोगे अच्छा सा एक हमारा कैप रेडी हो जाता है। तो ऐसे आप रखोगे तो नोकिल वगैरह आपकी टूट जाएंगी, आईब्रो पेंसिल आपकी ख़राब हो जाएगी। तो ये जुगाड़ जब आप अपनाओगे ना तो आपकी जो आईब्रो पेंसिल की नोक्स है वो ख़राब नहीं होंगी। आप जितने अच्छे से बना सकते हो इसे बना सकते हो, बहुत ईजिली बन जाएगा। तो है ना बेहतरीन जुगाड़। तो ये वाला टिप्स आप ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपकी कोई कैप गायब हो गई हो तो, चाहे वो आईब्रो पेंसिल हो, चाहे वो बच्चों की स्कूल की पेंसिल हो, चाहे वो कोई पेन हो या कोई भी चीज़ हो, तो ये जुगाड़ बहुत काम करता है। तो आई होप आपको मेरी ये टिप्स अच्छी लग रही होंगी। अच्छी लग रही हो फ्रेंड्स तो एक लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। जो भी चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करिएगा, इंस्टा पे भी फॉलो करिएगा और अगर कोई सजेशन हो तो वो भी मुझे बताइएगा। आपके पास भी कोई अच्छा सा टिप्स एंड ट्रिक्स हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसे आराम से बना लीजिए। एल्यूमिनियम फॉयल सबके घरों में होता ही है तो आपका इजीली काम कर जाएगा। तो मैंने भी क्या किया, मेरी जो जो उसने ढक्कन गायब की थी मैंने सब में इसी तरीके से बना के लगा लिया है और इसमें कोई वो भी नहीं फ्रेंड्स, गायब हो गया ख़राब हो गया आप दूसरा बना लीजिए और दूसरा बना के फिर लगा लीजिए। तो ये देखिए है ना फर्स्ट क्लास रेडी हो गया हमारा ढक्कन। तो इसी तरीके से हम मम्मी को जुगाड़ करना ही पड़ता है और छोटे बच्चे होते हैं ना फ्रेंड्स तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। मेरी बेटी मेरी सारी जितनी भी कैप्स है सबका यही हाल करती है। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी नेक्स्ट टिप्स है रबर बैंड को लेकर। रबर बैंड फ्रेंड्स हमें बहुत ज़रूरी होता है डेली पैकेजिंग में या और भी किसी काम में, बट इसे अगर लंबे समय तक रखें ना तो आप देखे होंगे चिपचिपा सा हो जाता है, ख़राब सा हो जाता है। तो इसे लंबे समय तक रखने के लिए मैं आपको बताऊंगी हैक। आपको करना क्या है, एक एयर टाइट डब्बा ले लेना है, कोई भी डब्बा ले सकते हो, और उसमें आपको इन रबर्स को डालकर और इसमें थोड़ा सा हमें पाउडर स्प्रिंकल कर देना है। आपको वाइट वाइट दिख रहा होगा क्योंकि मैंने इसे स्प्रिंकल करके ही रखा हुआ था। तो मैं और रबर लेकर आई हूँ क्योंकि पैकेजिंग भी काम आती है, तो मैं इसे भी स्प्रिंकल करके थोड़ा सा हिला के रख लूँगी। तो इस तरीके से रबर रखने से आपकी जो रबर्स हैं वो ख़राब नहीं होंगी, लंबे समय तक टिकेंगी। आपको जब यूज़ करना हो आप यूज़ कर सकते हो। तो इससे हमारे पैसे की बचत होती है, नहीं तो हमारा सामान जो है ना वो बेकार सा हो जाता है। तो कैसी लगी टिप्स ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने सबसे अच्छे टिप्स की तरफ, जो है स्टूडेंट्स के लिए या हमारे लिए फ्रेंड्स। अगर आप बुक्स वगैरह पढ़ते हो और कोई पेपर मतलब आप कहीं पे पढ़ के आप वहीं पे छोड़ दिए हो, आपको नेक्स्ट डे उसे रीड करना है, तो उसके लिए ये हैक बहुत काम करता है। या बच्चे कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं, उसके आगे का चैप्टर उन्हें कल पढ़ना है, तो उसके लिए भी ये जुगाड़ बहुत काम करता है। तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, ये जो रबर होते हैं ना, इन रबर्स को ले लेना है और एक या दो रबर आप ले लीजिए। उसके बाद इन रबर्स को उस पेज पर रख दीजिए जहाँ से आपको पढ़ना है। उसके बाद जब फ्रेंड्स आप नेक्स्ट डे खोलोगे ना, तो आपका सेम वो पेपर आपको मतलब बिना किसी परेशानी के ईज़िली मिल जाएगा। नहीं तो आप एक एक पन्ना पलटाओगे तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। और जब रबर रहेगा ना तो आप देखोगे फटाक से आपको मिल जाएगा, सेकेंड्स में भी नहीं लगेगा आपको, फटाक से वो पेज आप निकाल लोगे। तो ये टिप्स कैसी लगी फ्रेंड्स स्टूडेंट्स के लिए या जो बुक पढ़ने के शौकीन हैं उनके लिए बहुत काम का है और ये बहुत अच्छा हैक है। तो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा, अपने बच्चों को ज़रूर बताइएगा, वो भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आई होप आज की सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो फ्रेंड्स प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसी तरह की amazing videos tips and tricks की और ब्लॉग्स मैं अपने चैनल पे लाती रहती हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है बहुत ज़्यादा यूज़फुल। तो फ्रेंड्स ये टिप्स है मेरी कॉफ़ी मग को लेकर। हमारे घरों में जो एक्स्ट्रा कॉफ़ी मग्स होते हैं उनका यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, तो वो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो ये देखिए मेरे बेटे की पेन्स हैं, स्केल्स हैं, कोई भी सामान है, तो ये कॉफ़ी मग ना फ्रेंड्स देखने में बिल्कुल ठीक है, बट ना इसमें से लीकेज हो रहा था। तो मैंने कहा इसे मैं क्या यूज़ करूँ, तो एक तो मैं इसमें अपना रखती हूँ आईब्रो पेंसिल्स वगैरह, जो मेरी लिपस्टिक्स हैं वो सब रख देती हूँ, और जो कप्स हैं उनमें मैं इस तरीके से स्पून वगैरह रख के यूज़ कर लेती हूँ। और ये देखिए इसमें मैं अपने बच्चे का, बेटे का ये सब पेन, पेन वगैरह रख रही हूँ। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो और इससे कोई भी सामान हमारा वेस्ट नहीं होता है और एक बहुत अच्छा यूज़ भी हो जाता है, देखने में भी अच्छा लगता है। और आप इसे रख दीजिए बच्चों के स्टडी टेबल पे। तो आई होप आपको आज की टिप्स पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलेंगे कल नई वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye bye.